Hello friends, welcome to preparation hub. हमारी हिस्ट्री की क्लास चल रही थी, तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। <clears throat> आज हम सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि कला के बारे में। पहले <clears throat> पहले मूर्तियाँ बनाई जाती थीं और मंदिर बनाए जाते थे, भवन बनाए जाते थे, तो उनसे हमें कैसे जानकारी प्राप्त होती है। अब जैसे मूर्ति कला है, यानी एक तरीके से कह सकते हैं स्थापत्य कला, तो इसमें दो तरीके होते हैं, गांधार कला और मथुरा कला। गांधार कला में सुंदरता को कुछ ज़्यादा ही महत्व दिया जाता है और ये ग्रीस से इसका विकास हुआ है। दूसरा मथुरा कला है, ये पूर्णतया भारत में विकसित हुआ है और सुंदरता का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं देता, लेकिन जैसे कि हेलो बनाने में इसको कुछ ज़्यादा ही इसको सुंदर बनाया जाता है। हेलो जो होता है, जैसे कि हम महात्मा बुद्ध को ही ले लेते हैं, तो उनके पीछे जो सर के पीछे जो दिखता रहता है ना, रोशनी बनी होती है, तो वो उसको खूबसूरत बनाने की कोशिश करते हैं। अब कुषाणकालीन शासक कनिष्क के काल में इन दोनों कलाओं का विकास हुआ। ठीक है। अब भवनों में मोहनजोदड़ो, तक्षशिला, नालंदा इत्यादि भवनों के द्वारा हमें स्थापत्य कला और उस समय की सभ्यताओं की जानकारी प्राप्त होती है। अब रही बात मृदभांड की, यानी मिट्टी के बर्तन। क्या होता था कि पहले जब पाषाण काल था या सभ्यता सैंधव सभ्यता थी, पूर्व वैदिक काल था, उत्तर वैदिक काल था, तो इन समय में जो मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे वो कैसे होते थे, वो ये सब कुछ दिया हुआ है। नवपाषाण काल में उत्तम मृदभांड होते थे, सैंधव सभ्यता में लाल मृदभांड होते थे यानी मिट्टी के बर्तन होते थे, पूर्व वैदिक काल में गैरिक मृदभांड होते थे, उत्तर वैदिक काल में चित्रित धूसर मृदभांड और मौर्य काल में उत्तरी काले पॉलिशदार मृदभांड होते थे। ठीक है, ये तो पूरा हो गया। अब ये जो शैलियाँ हैं, ये जब पहले के समय जब मंदिर बनाए जाते थे तो या तो वो द्राविड़ द्रविड़ शैली से बनाए जाते थे, या तो नागर शैली से, या बेसर शैली से। तो द्रविड़ शैली और नागर शैली का जो मिक्सअप होता है ना, वो बेसर शैली में देखने को मिलता है।
द्रविड़ शैली दक्षिण भारत में बनाए, मतलब दक्षिण भारत में इसका ज़्यादा विकास हुआ है द्रविड़ शैली का। प्रसिद्ध मंदिर राजराजेश्वर मंदिर या फिर बृहदेश्वर मंदिर, दोनों एक ही हैं। बृहदेश्वर मंदिर के नाम से ज़्यादा मशहूर है ये। इसके बाद है नागर शैली। नागर शैली हम, हमें उत्तर भारत में देखने को मिलता है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है ये नागर शैली का उदाहरण है। और बेसर शैली जो होता है वो इन दोनों का मिक्सअप होता है, नागर शैली और द्रविड़ शैली का। अब हम देखेंगे विदेशियों के, विदेशी के जो यात्री थे विदेशों के, वो, वो जब आए हमारे देश में तो उन्होंने जो वृत्तांत दिया, उन्होंने जो इसके बारे में लिखा, उससे हमें कैसे जानकारी मिलती है। देखिए, यूनानी यात्री हेरोडोटस, टीशियस, निरियाकस, मेगास्थनीज, ये सब यूनानी यात्री हैं। चीनी यात्री फाहियान, शुंग यून, ह्वेनसांग, इत्सिंग। अरबी यात्री सुलेमान अल मसूदी, फारसी यात्री अल बरूनी। अब ये जो हेरोडोटस हैं, टीसीएस है, निरियाकस है, ये लोग भारत आए नहीं। इन्होंने जब यहाँ से जो आ, लोग गए वहाँ पे तो उन्होंने अपने हिसाब से जैसे बताया कि वहाँ के लोग ऐसे हैं, वहाँ की कंडीशन ऐसी है, राजनीतिक स्थितियाँ ऐसी हैं, सांस्कृतिक स्थितियाँ ऐसी हैं, तो उसके बेस पे उन्होंने पूरा जो वृत्तांत दिया वो हम उसी के बारे में, उसी से हमें जानकारी मिलती है। अब हेरोडोटस ये फादर ऑफ हिस्ट्री मैंने बताया ही है, और अब इनके बारे में डिटेल पढ़ते हैं। मेगास्थनीज, मेगास्थनीज ये सेल्यूकस निकेटर के, जो सेल्यूकस निकेटर के द्वारा भेजे गए थे राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में, ठीक है। कब? 305 ईसा पूर्व में। इनकी पुस्तक क्या है? इंडिका, जिसकी भाषा यूनानी है, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट है। इन्होंने कौन से बुक लिखी है, किस के शासनकाल में ये आए हैं। सेल्यूकस निकेटर के ये के द्वारा ये राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजे गए थे। इसके बाद है फाहियान, प्रथम चीनी यात्री हैं, 399 ईस्वी में आए थे। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य उस समय शासक थे और पुस्तक इनकी फोक क्यू की है, ठीक है। ये अशोक के अभिलेखों से बहुत ज़्यादा प्रभावित भी थे। इन्होंने मध्य देश को ब्राह्मणों का देश बताया और समृद्धशाली कहा।
इन, इनके ये, अब ये आए हैं चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में, तो जाहिर सी बात है उन्हीं के राजनैतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक स्थितियाँ उनके काल के बारे में, उनके समय के बारे में इनके यात्रा वृत्तांत में बहुत अच्छे से मिल जाएगा। सुंगयून ये 518 ईस्वी में आए हैं, 518 ईस्वी में आए हैं। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं। ह्वेनसांग, अब ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इनका नाम युआन चुआंग था बचपन में। 600 ईस्वी में होनन में इनका जन्म हुआ। 13 वर्ष की अवस्था में लोयंग मठ में जाके ये बौद्ध भिक्षु बन गए। 629 ईस्वी में हर्षवर्धन के कन्नौज दरबार में आए और इन्होंने हर्षवर्धन को शिलादित्य के नाम से पुकारा, ठीक है। इन्होंने ही शिलादित्य नाम दिया हर्षवर्धन को। नालंदा विश्वविद्यालय में इन्होंने अध्ययन का काम भी किया और अध्यापन का भी कार्य किया। जिस समय ये नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने गए उस समय कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। उस समय कुलपति कौन थे? आचार्य शीलभद्र। पुस्तक इनकी थी सी यू की और इन्होंने 138 देशों की यात्रा की। इसी वजह से इनको प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट है सुलेमान। ये अरबी सौदागर हैं। ये नौवीं सदी यानी आठ सौ इक्यावन ईस्वी में भारत आए। उस समय गुर्जर गुर्जर प्रतिहार वंश का शासन था और मिहिर भोज प्रथम उस समय शासक थे। इसके बाद है अलमसूदी। अलमसूदी दसवीं सदी यानी 915 ईस्वी में भारत आए और उस समय भी गुर्जर प्रतिहार वंश का ही शासन था और महिपाल प्रथम इसके शासक थे। हालांकि इन लोग ये लोग ये दोनों ही अलमसूदी और सुलेमान दोनों ही अरबी सौदागर थे, पर इन्हें यहाँ पे व्यापार करने की अनुमति नहीं दी गई, ना अलमसूदी ना ही मिहिर भोज के द्वारा और ना ही महिपाल प्रथम के द्वारा। इसके बाद है अलबरूनी। ये इम्पोर्टेंट है। अलबरूनी ईरान के थे। इन्हें अरबी, फारसी और संस्कृत भाषा का ज्ञान था। गणित, विज्ञान, भूगोल, खगोल विज्ञान आदि में इनकी रुचि थी। बहुत ही विद्वान माने जाते हैं ये।
गजनी इन्हें मतलब इनके जो मोहम्मद गजनवी थे वो इनके ज्ञान से बहुत प्रभावित हुए और इन्होंने इन्हें गजनी का राज ज्योतिष बना दिया। सर्वप्रथम पुराण पढ़ने का अध्ययन करने वाले कौन थे? अलबरूनी। अलबरूनी सबसे पहले प्रथम मुस्लिम थे जिन्होंने पुराणों का अध्ययन किया। ये श्रीमद् भागवत भागवत गीता से काफ़ी प्रभावित थे। इनकी पुस्तक थी किताबुल हिंद। किताबुल हिंद इनकी बुक थी। तो आज हम इम्पोर्टेंट जो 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 यात्री थे जिन्हों जिन्होंने अपना विवरण दिया था उसके बारे में पढ़े हैं। नेक्स्ट हम पाषाण काल चालू करेंगे, कल से स्टार्ट करेंगे पाषाण काल। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। Thank you friends, फिर मिलते हैं।